Welcome to S S defence academy friends. आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं Indian airforce Y group का जो एग्जामिनेशंस पंद्रह मार्च दो हज़ार उन्नीस को कंडक्ट हुआ था और एग्जामिनेशंस में जितने भी मैथ के प्रश्न पूछे गए थे उसका एग्जैक्ट सॉल्यूशंस आज के इस वीडियो सेशंस में कराने वाला हूं। तो जितने भी Indian airforce Y group के एस्पिरेंट्स हैं, आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा। चौबीस जुलाई दो हज़ार बाईस से होने वाले एग्जामिनेशंस के लिए ये सभी क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। आपको एक लेवल की जानकारी मिलेगा, किस पैटर्न पे क्वेश्चंस बनते हैं, ये सारे आइडिया आपको देखने को मिलेगा। देखिए, मैं आपको सीरीज प्रोवाइड कर रहा हूँ दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार इक्कीस तक जितने भी सी बी टी मोड में एग्जामिनेशंस कंडक्ट हुआ है airforce y group का और मैथ के जितने भी प्रश्न पूछा गया है उसका सॉल्यूशंस कराऊंगा। उसके बाद मैं आपको दो हज़ार दस से लेकर दो हज़ार अठारह तक के सभी क्वेश्चंस कराने वाला हूं। तो आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा, ठीक है। देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से सभी क्वेश्चंस को इंक्लूड किया हूं। वीडियो सेशंस एंड होने के बाद आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकेंगे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। टोटल सात क्वेश्चंस कराऊंगा। ये हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक क्वेश्चंस है। आप सभी जानते हैं इस चैनल के माध्यम से जो भी क्वेश्चंस कराया जाता है वो जेन्युइन होता है। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, ये बेसिक ट्रिग्नोमेट्री से क्वेश्चन पूछा गया था। Sine thirty degree minus cosec forty five degree का मान ज्ञात करें। तो साइन थर्टी डिग्री का मान कितना होता है, तो एक बटा दो होता है। कॉसेक फोर्टी फाइव डिग्री का मान कितना होता है, रूट दो होता है। तो इसके बट्टा में एक मान लीजिए, ठीक है। अब आप यहाँ पर बट्टा पर घटाव कर लीजिएगा तो आपका आंसर आएगा एक माइनस दो रूट दो बट्टा दो आंसर। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है सात हज़ार का अठारह परसेंट कितना होगा। तो सात हज़ार का का मतलब गुणा अठारह बट्टा सौ होगा, परसेंट का मतलब होता है एक बट्टा सौ, ठीक है। तो इसको आप कट पिट कीजिएगा तो डबल जीरो से डबल जीरो ऊपर कट गया, बाकी अठारह सात एक सौ छब्बीस और एक जीरो बैठा दीजिए, बारह सौ साठ आंसर आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, दो संख्याओं का अनुपात दिया है, दो रेशियो दिया गया है यहाँ पे। यदि उनका महत्तम समापवर्तक आठ है, यानी एच सी एफ आठ दिया गया है, तो वे संख्याएं ज्ञात करें। ये जो रेशियो है इसके अकॉर्डिंग हमको संख्याएं ज्ञात करना है। तो आप जो ये रेशियो दिखाई दे रहा है ना, इसमें आप डायरेक्ट एच सी एफ से मल्टीप्लाई कीजिए। तो एट एट में नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फर्स्ट हमारे संख्या निकलेगा, यानी देखिए यहाँ पर मैं किया हूँ आठ नौ बहत्तर आ जाएगा, ये फर्स्ट संख्या हो जाएगा। और आठ में फिर सात से मल्टीप्लाई करेंगे यानी छप्पन, ये सेकंड संख्याएं निकल के आ जाएगा। मतलब आपको रेशियो में ना एच सी एफ से डायरेक्ट मल्टीप्लाई करना है, तो वो आपको संख्याएं मालूम चल जाएगा।
फोर्थ क्वेश्चन देखिए, कह रहा है एक पुस्तक को अस्सी रुपया में खरीदा जाता है और तीस परसेंट के लाभ पर बेचा जाता है, तो पुस्तक का विक्रय मूल्य ज्ञात करें। क्रय मूल्य हमें मालूम है, ठीक है, और हमें विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, प्रॉफिट हमें मालूम है तीस परसेंट का। तो देखिए अस्सी रुपया में ये चीज़ खरीदा है, एक पुस्तक खरीदा है और उसे तीस परसेंट का लाभ चाहिए, लाभ पर बेचा जाता है, उस वस्तु को तीस परसेंट पर बेचा जा रहा है, यानी उस वस्तु को कितना में बेचा जा रहा है। तो जब भी लाभ कहे तो सौ में जितना भी लाभ रहेगा उसको ऐड कर दीजिएगा, हानि कहेगा तो सौ में जितना रहेगा उसको घटा लीजिएगा, ठीक है। तो तीस परसेंट का लाभ हो रहा है, यानी उस उस वस्तु को एक सौ तीस में बेच रहा है, एक सौ तीस परसेंट में बेच रहा है। तो हम सिंपली अस्सी का एक सौ तीस परसेंट निकालेंगे तो एक सौ तीस बटा सौ हो जाएगा, दो एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से जीरो, तेरह आठ एक सौ चार आंसर आ जाएगा, यहीं विक्रय मूल्य निकल के आ जाएगा एक सौ चार। क्वेश्चन फाइव देखिए, ये भी सिंपल ट्रिग्नोमेट्री से आया है। करा यदि साइन थीटा साइन थीटा बराबर चार बटा पाँच तो सेक थीटा का मान ज्ञात करें। साइन थीटा बराबर क्या होता है? साइन थीटा बराबर होता है लंब बटा कर्ण। लंब को एल से लिखा हूँ, कर्ण को के से लिखा हूँ, ठीक है, सिंपल भाषा में, ठीक है। तो देखिए लंब और कर्ण हमें मालूम है और ये हमें सेक थीटा निकालना है। सेक थीटा बराबर होता है कर्ण बटा आधार होता है, कर्ण बटा आधार। तो कर्ण तो हमें मालूम है, पाँच तो मालूम है, आधार हमें नहीं मालूम है। तो आधार कैसे निकालेंगे? तो आप पाइथागोरस वाला ट्रिक लगा दीजिए, कर्ण स्क्वायर माइनस लंब स्क्वायर। तो कर्ण स्क्वायर कितना मान कितना है, पाँच, तो पाँच स्क्वायर में से चार स्क्वायर घटा लेंगे तो इस तरह नौ आएगा, नौ का वर्गमूल तीन आएगा, ठीक है। तो ये आधार कितना निकल जाएगा, तीन हो जाएगा। ऐसे भी आपको ट्रिपलेट्स याद है तो आप बहुत ईजिली बना लेंगे। देखिए लंब दिया गया है, कर्ण है तो चार पाँच दिया है, तो अब मान लीजिए इस तरह मैं बनाता हूँ समकोण त्रिभुज में, ये कितना कर्ण पाँच है, ठीक है, और लंब कितना दिया है, चार है, हमें आधार मालूम करना है। तो देखिए तीन चार पाँच का एक ट्रिपलेट बनता है, तो यहाँ पर तीन आपको ऑटोमेटिक आधार मालूम चल जाएगा। तो ट्रिपलेट से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है एक कार सत्तर किलोमीटर पर आवर की गति से एक निश्चित दूरी को तय करता है और तीस किलोमीटर पर आवर की गति से वापस आता है, कुल यात्रा के लिए औसत गति क्या ज्ञात करें। तो देखिए ये कार जो है एक निश्चित डिस्टेंस को सत्तर किलोमीटर पर आवर की गति से जाता है और फिर वहाँ से तीस किलोमीटर पर आवर की गति से वापस आता है। तो कह रहा है कि यात्रा के लिए औसत गति क्या होगा, तो कार का औसत गति होगा टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। क्यों? क्योंकि देखिए जब भी डिस्टेंस समान हो, अलग अलग जब भी डिस्टेंस समान दिया रहे, ठीक है, और दो अलग अलग से चाल से कोई जाता है और फिर आता है, उस टाइम औसत गति निकालने का फार्मूला होता है टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। तो हम लोग डायरेक्ट इस फार्मूला से निकालेंगे तो औसत गति हमें मालूम चल जाएगा टू एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। एक्स का मतलब है फर्स्ट चाल, और मतलब जिस चाल से जाता है, और वाई का मतलब है जिस चाल से वापस आता है, ठीक है। तो सत्तर है तो एक्स के जगह पर सत्तर रखेंगे, गुणे वाई के जगह पर तीस रखेंगे, फिर बट्टा में करेंगे, एक्स का सत्तर हो जाएगा प्लस वाई की जगह पर तीस रखेंगे। बस आप इसको सिंपली कटपिट कीजिएगा, बयालीस किलोमीटर पर आवर आ जाएगा औसत गति कार का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि रूट अंडर एक सौ अस्सी का मान ज्ञात करें। रूट का मतलब होता है वर्गमूल, यानी रूट एक सौ अस्सी का वर्गमूल क्या होगा। तो वर्गमूल निकालने क्या होगा, इसको अभाज्य गुणनखंड में आप लोग तोड़ दीजिए एक सौ अस्सी को। तो इस तरह आप एक सौ अस्सी को आप तोड़िएगा, सबसे पहले छोटी अभाज्य संख्या से दो से काटिएगा तो दो नब्बे आएगा, फिर दो से काटिएगा तो पैंतालीस होगा, फिर इसको तीन से काटिएगा तो ये मतलब इस फैक्टर में ये कटेगा दो दो तीन तीन गुणे पाँच, इस तरह इसको हम तोड़ेंगे, फिर जोड़ा बनाएंगे दो दो के, क्योंकि वर्गमूल में दो दो का जोड़ा लगता है, तो दो दो ये जोड़ा लग गया, तीन तीन का जोड़ा लग गया, पाँच एक बच गया। तो जो बच जाता है उसको हम लोग रूट अंडर के अंदर रखेंगे, वर्गमूल के ही अंदर रखेंगे। दो जोड़ा, दो में से एक बाहर निकलता है, दो में से एक बाहर निकलता है, ठीक है, और ये इसका जोड़ा नहीं है तो इसको वर्गमूल के अंदर ही रखेंगे। अब इसको गुणा कीजिए, दो तीन छः और ये वर्गमूल रूट पाँच है, तो यानी छः रूट पाँच आंसर हो जाएगा। तो ये सात क्वेश्चन था, पंद्रह मार्च दो हज़ार उन्नीस के एग्जामिनेशन में पूछा गया था। अब इसके बाद नेक्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चंस कराऊंगा आप सभी को, चैनल से जुड़े रहिएगा। ये सीरीज आप लोग देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा। इसी पैटर्न और इसके जो भी क्वेश्चंस पूछा जा रहा है मैं बता रहा हूँ ना, इसके सेम ऐसी पैटर्न पे क्वेश्चन, यहाँ पर वैल्यू हो सकता है कि चेंज कर दे, लेकिन इसी पैटर्न पे क्वेश्चन बनेगा एग्जामिनेशन में। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।